Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही टेस्टी नाश्ते की रेसिपी, जिसको आप स्नैक के इवनिंग स्नैक की तरह भी बना सकते हैं। कोई गेस्ट आए तो उनको भी सर्व कर सकते हैं, बच्चों के लंच बॉक्स में दे सकते हैं, हस्बैंड के लंच बॉक्स में दे सकते हैं। बहुत ही हल्का नाश्ता है ये, बहुत जल्दी बन जाता है और यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। बहुत ज़्यादा तीमझाम नहीं है, फटाफट बनने वाला नाश्ता है और बहुत ही यूनिक, बहुत अच्छा स्टाइल है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिए, मेरा दावा है कि आपको बहुत पसंद आएगा इसका टेस्ट। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने क्या किया है, मैंने यहाँ आधा कप सूजी ली है। बहुत ज़रा सी सूजी लेनी है, बहुत ज़्यादा नहीं लेनी है। आधा कप सूजी ले लेंगे, एक बाउल में लेके रख लिया है इसको। और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें मैंने डाला है थोड़ा सा दही, मतलब जितनी सूजी ली थी उसका जस्ट आधा मैंने यहाँ पे दही डाला है। ऐसा कुछ भी नहीं है कि दही खट्टा ही होना चाहिए या बहुत फ्रेश होना चाहिए, ये नॉर्मल दो तीन दिन का दही है, बहुत ज़्यादा खट्टा भी नहीं है और बहुत ज़्यादा मीठा भी नहीं है। तो बस इस दही को और सूजी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। पूरा पूरा मैंने यहाँ भी दही से ही मिक्स किया है इसको। अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे दही, ताकि पूरी तरीके से इसमें मिल जाए। और इसको क्या करेंगे, थोड़ी देर के लिए हम साइड करके रख सकते हैं। इसको बहुत ज़्यादा साइड भी करके नहीं रखना है, मतलब दो तीन मिनट के लिए। तो पहले थोड़ा सा पानी मिला देंगे, बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो गया था इसलिए थोड़ा सा हल्का सा पानी मिलाना है। पानी आप आपके अंदाज से मिला सकते हैं। मैंने यहाँ भी एक दो टेबल स्पून ही पानी मिलाया, बस अच्छा सा मिक्स करने के लिए। और इसको ऐसा करने के बाद रख देंगे हम साइड करके। अभी मैंने यहाँ इसमें कुछ भी नमक वगैरह नहीं डाला है। और चलिए बना लेते हैं पहले अपनी स्टफिंग को। तो जितनी देर स्टफिंग बनेगी बस उतनी देर के लिए चार से पाँच मिनट के लिए मैंने यहाँ पे सूजी को सेट होने के लिए रखा है। अब स्टफिंग का जो मसाला है ना तड़के का, ये मैंने ड्राई रोस्ट करके रखा है। देखिए इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं मैं आपको दिखा बता देती हूँ। इसमें जीरा था, कस्तूरी मेथी थी, करी पत्ता था और खड़ा धनिया था। और इन सारी चीज़ों को मैंने ड्राई रोस्ट किया था और हाथ से मसल के इस तरीके से डाल दिया है। तो फिर से बता देती हूँ, जीरा था, खड़ी धनिया थी, करी पत्ता था, कस्तूरी मेथी थी। तो यही तीन चार चीज़ें जो तड़के में डलती हैं, इनको ड्राई रोस्ट कर लिया था। फिर हाथ से मसलते हुए इसको थोड़े से ऑयल में डाल दिया है और हल्का सा सौटे करेंगे। फिर बारीक कटा हुआ यहाँ पे मैंने प्याज डाला है। प्याज जैसे ही हमारी सॉफ्ट होने लगेगी, बहुत ज़्यादा जलानी नहीं है, बस सॉफ्ट हो जाए। जैसे ही सॉफ्ट होगी हमने यहाँ पे इसमें धनिया पत्ता ऐड कर दिया है, मतलब बारीक कटा हुआ यहाँ धनिया। धनिया को पहले फ्राई कर लो ना तो एक टेस्ट बढ़ जाता है इसका और एक स्मेल बहुत स्ट्रांग हो जाती है। आप चाहें तो बाद में गार्निशिंग के लिए एक्स्ट्रा धनिया डाल सकते हैं, बट ऐसा करने से बहुत अच्छा टेस्ट और स्मेल बढ़ जाती है, बस इस वजह से। अब इसी के बाद मैं क्या करूँगी, यहाँ पे नमक डाल दूँगी। नमक बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बहुत हल्का ही नमक रखेंगे क्योंकि हम बाद में भी चीज़ें ऊपर से डाल देते हैं तो नमक कभी-कभी बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग रखें, बट हल्का सा कम ही रखें। तो देखिए ये करने के बाद मैंने यहाँ पे क्या किया है, यहाँ पे मैंने बॉइल्ड की हुई यहाँ पे मटर ली है। फ्रोज़न वाली भी यूज़ कर सकते हैं, जो अवेलेबल हो वो कर लें, और आप डायरेक्ट भी डाल सकते हैं, मटर को कुक कर लें। फिर बेसिक मसाले जो होते हैं, मतलब एक चुटकी हल्दी, एक चुटकी लाल मिर्च और एक छोटा चम्मच यहाँ पे गरम मसाला डाला है, थोड़ा सा चाट मसाला डाल दिया, थोड़ा सा धनिया मसाला डाल दिया। सब कुछ आपको आपके अकॉर्डिंग डालने हैं, जितनी ज़्यादा क्वांटिटी में आप स्टफिंग बना रहे हैं उस अकॉर्डिंग। बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मसाले नहीं करने हैं, बेसिक मसाले जो होते हैं वो बस। उसके साथ साथ मैंने थोड़े से चिली फ्लेक्स डाले हैं, बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन हो जाता है चिली फ्लेक्स से, थोड़ा चटपटा भी हो जाता है, तो सिर्फ इसलिए बहुत ज़्यादा अलग से कोई मसाले नहीं हैं इसमें। और अब क्या करेंगे, यहाँ मैंने बॉइल्ड किया हुआ, कद्दूकस किया हुआ यहाँ पे आलू लिया है। आलू को कद्दूकस कर लिया था ठंडा होने के बाद, तो इसमें गुठलियाँ नहीं पड़ती हैं, तो बहुत अच्छा हमारा बैटर बनके तैयार होता है। बस इस चीज़ सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर ठंडा होने के लिए रख देना है। तो देखिए सब कुछ मिक्स कर लिया है। अभी क्या करेंगे, इसको मिक्स होने के बाद सब कुछ पक गया है अच्छे से, कुछ गैस का फ्लेम यहाँ पे बंद करना है और इसको ठंडा होने देंगे, कम्प्लीटली ठंडा हो जाने देंगे उसको, ताकि कि हम उसको हाथ में लें तो हमारा हाथ जले ना। तब तक यहाँ मैंने क्या किया है, देखिए आज मैं कोई स्टीमर वगैरह में नहीं दिखा रही हूँ, देसी तरीका आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मैंने बड़ा भगोना लिया है और उसमें क्या किया है, थोड़ा सा पानी और यहाँ एक स्टैंड रख दिया है, ऊपर से ढक देंगे और पानी को बॉयल होने के लिए रख दिया है। अच्छे से पानी बॉयल हो जाएगा तब तक देखिए ये हल्का ठंडा हो गया है छूने लायक हाथ से। तो इस तरीके से इसके रोल बना लिए हैं मैंने। तो इतने मसाले में मेरे तीन रोल बने हैं देखिए। तो इस तरीके से इसके सिलेंड्रिकल वे में रोल बना लेंगे। अब क्या करना है, ग्लास वगैरह ले लें, जो भी घर में ग्लास होता है, बड़ा हो छोटा हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ग्लास लिए हैं, उनको ग्रीस कर लिया है, अच्छे से ऑयल लगा के ग्रीस कर लिया। अभी देखिए हमारी सूजी कितनी ज़्यादा फूल गई है, हमें इतनी गाढ़ी नहीं चाहिए। तो बस अब मिलाना है इसमें पानी और इसको करना है थोड़ा सा सॉफ्ट। तो इसको अच्छे से बहुत ज़्यादा एक साथ पानी ना मिला दे, थोड़ा-थोड़ा करके मिलाएं, क्योंकि हमको हल्की गाढ़ी ही चाहिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा पतली नहीं होनी चाहिए, मीडियम जैसी होती है ना। तो बस देखिए इस तरीके की थोड़ी सही लग रही है। तो अभी क्या करना है, अब इसमें डाला है मैंने यहाँ पे करी पत्ता, ये ड्राई रोस्ट किया हुआ करी पत्ता है। क्या होता है ना, जब डायरेक्ट करी पत्ता डाल दो बच्चों के मुंह में आता है, अरे पत्ती बोल के हटा देते हैं, बड़े भी हटा देते हैं, कुछ लोग चबाना नहीं चाहते, जबकि करी पत्ते के हेल्थ बेनिफिट बहुत ज़्यादा होते हैं। तो मैं यहाँ पे सुखा के रख लेती हूँ, ड्राई रोस्ट करके इस तरीके से डाल देते हैं तो सबकी डाइट में शामिल हो जाता है वो। यहाँ पे अब मैंने इनो डाल दिया है, जो फ्लेवर का हो आप डाल दें, और उसके बाद थोड़ा सा पानी डाल लेंगे तो एक्टिवेट हो जाएगा। मिक्स करेंगे। यहाँ पे देखिए मैंने नमक नहीं डाला है क्योंकि स्टफिंग में हमने नमक यूज़ किया था इसलिए, वरना बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो बस इस तरीके से बैटर रेडी कर लिया। पहले थोड़ा सा बैटर इसमें डाल देंगे ताकि कि हमारा जो ये आलू की स्टफिंग है उसमें बीच में अच्छे से होल्ड कर पाए बैटर उसको।
तो बस इसका एक रोल ऐसे रखेंगे, थंब की सहायता से इसको पकड़ लेंगे ताकि कि ना ये इधर उधर ना हो जाए। और इसके चारों तरफ मतलब ये जो हमारी सूजी की बैटर है इसको डाल देंगे, अच्छे से कवर कर देंगे, ऊपर भी थोड़ा सा डाल देंगे बस। और इसको बाद में इसी तरीके से अपने तीनों ग्लास रेडी कर लिए हैं, थोड़ा सा टैप कर लेंगे ताकि कोई बबल वगैरह ना रहे। और बस अब इनको रख देंगे स्टीम होने के लिए 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पे। तो देखिए पानी अच्छे से उबल रहा है और मैंने क्या किया, गैस का फ्लेम लो कर दूंगी अभी और अपना एक एक करके ये तीनों को इसमें रख देंगे और यहाँ होने देंगे हम इसको अच्छे से स्टीम। जितना अच्छा ये स्टीम हो जाएगा ना, बहुत अच्छे से ये डीमोल्ड भी हो जाता है। तो देखिए 10 मिनट हो चुके हैं। चलिए इसको क्या करते हैं हम चेक कर लेते हैं। बहुत अच्छी भाप बन गई है। मैंने गैस का फ्लेम यहाँ पे बंद कर दिया। बहुत आहिस्ते से खोलें क्योंकि भाप बहुत तेज़ी से आती है, कभी-कभी हाथ में लग जाती है। तो देखिए कितना अच्छा से फूल गया है। आप चाहें तो इसको एज it is डीमोल्ड करके ठंडा करके सर्व कर सकते हैं। देखिए पहले एक टूथपिक से देख लेंगे, बहुत अच्छे से टूथपिक निकल रही है, बट क्या होता है ना, नीचे तक तो नहीं जा पाएगी टूथपिक। तो मैंने इस तरीके के ये पनीर टिक्का बनाने के लिए जो रोल आते हैं, रोल करने के लिए जो पिन आती है ना, उसको यूज़ किया था, उससे चेक कर लिया, बिल्कुल सही था। इसको निकाल लिया था, ठंडा होने रखा है। अब मैंने एक चाकू को ग्रीस कर लिया है, तो उससे हल्का हल्का सा इस तरीके से कर देंगे ताकि कि क्लीन तरीके से निकले। देखिए अपने आप ही वो हट रहा है। अब एक एक करके चलिए इसको निकाल लेते हैं, आपको डीमोल्ड करके दिखाती हूँ। बहुत आसानी से निकल जाता है और आप इसको बच्चों को अगर दिखाएंगे या ऐसे देंगे, बच्चे तो बहुत खुश होके खाते हैं इसको। ये एज it is भी खाने में बहुत टेस्टी लगता है, बट आज हम क्या करने वाले हैं, इसको बहुत अच्छे स्नैक में कन्वर्ट करने वाले हैं। तो देखिए अंदर स्टफिंग कितनी अच्छी दिख रही है। इसी तरीके से मैं तीनों ग्लासेस को डीमोल्ड कर लूँगी यहाँ पे, और बहुत सॉफ्ट और फ्लफ़ी बन के रेडी होता है ये। तो बस देखिए ये हमारा यहाँ तक का प्रोसेस रेडी हो गया है। अब क्या करना है हमको, इसको थोड़ा एक्साइटिंग बनाना है ताकि बच्चे बड़े सब इसको मांग मांग के खाएं और चट कर जाएं, पूरा अपना लंच बॉक्स हो। अगर हम इसको लंच बॉक्स में देते हैं तो गेस्ट के लिए भी अगर आप बनाते हैं ना तो गेस्ट को भी बहुत पसंद आने वाला है ये। पिन रोल समोसा बोल सकते हैं, पिन रोल idli बोल सकते हैं, stuffedidli roll बोल सकते हैं आप, बहुत सारे नामों से आप इसको बोल सकते हैं। इस तरीके से कट कर लिया है। अब क्या करेंगे, एक पैन लिया है, उसमें लाल मिर्च पाउडर डाला है यहाँ पे, और उसके साथ साथ मैं यहाँ पे क्या करूँगी, इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो बहुत ज़्यादा चीज़ों में हमको इसको रोल नहीं करना है, सिर्फ लाल मिर्च डाला है थोड़ा सा चटपटा और कलर देने के लिए। ये कश्मीरी लाल मिर्च है तो तीखी नहीं है बहुत ज़्यादा, बस क्या है कि एक अच्छा कलर दे देगी जब हम इसको सेकेंगे तो। तो बस इस तरीके से इसको दोनों तरफ उलटते पलटते हुए हमको इसको सेक लेना है। और कलर देखिए कितना अच्छा आ गया है। तो बस इसको इवनिंग स्नैक्स में दे सकते हैं आप, किसी भी तरीके से दे सकते हैं। ये केचप के साथ खाएं या idli की चटनी के साथ खाएं या सॉस के साथ खाएं, आप कैसी या हरी चटनी के साथ खाएं, हर तरीके से ये बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए आपको ये रेसिपी कैसी लगी आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, और आप मुझसे और कौन-कौन सी रेसिपी देखना चाहते हैं मैं वो भी जानना चाहूँगी, ताकि मैं पूरी कोशिश कर पाऊँ आपके लिए वो रेसिपी लेकर आने की। तो प्लीज़ मुझे और मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए आप बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Thank you so much for watching.